हम अपने डेली लाइट में इस तरह के संटेंस जरुर बोलते हैं वो सब तो ठीक है पर तुम गुसा क्यूं करें तो इस तरह के संटेंस के लिए कौन सा एडवांस एस्ट्रक्चर इस्तमाल के आगा था आज हम आपको एक्जांपल के साथ बताने वाले और हमेश्या किदा ए वो सब तो ठीक है पर इसके लिए इस्तमाल होता है that's all fine but आप चाहे तो fine के place पर okay का भी इस्तमाल कर सकते हैं तो इसका rule होता है सबसे पहले आप that's all fine but का इस्तमाल करेंगे या that's all okay but का इस्तमाल करेंगे इसके बाद आप main sentence को लिख देंगे sentence किसी भी tense में हो सकता है चले कुछ examples देते हैं ताकि अच्छे से clear हो जाए वो सब तो ठीक है पर वो जा कहां रही है या present continuous में है that's all fine but where is she going वो सब तो ठीक है पर तुमने मुझे क्यों नहीं बताया क्यों नहीं बताया यह past and definite है that's all fine but why didn't you tell me वो सब तो ठीक है पर वो जायेगी कब या future and definite है that's all fine but where will see go वो सब तो ठीक है पर मैं जाना नहीं चाहता या present and definite है that's all fine but I don't want to go वो सब तो ठीक है पर हम लोग परसान क्यों है that's all fine but why are we upset एक संटेस आपके लिए जिसका reply आपको इसी वीडियो के comment section में करना है वो सब तो ठीक है पर तुम लोग जूट क्यों बोले कि पसंट आए हो तो लाइक कीजिए सेर कीजिए कमेंट कीजिए और चैनल पर पहली बार तो सब्सक्राइब कीजिए का हमारी बाकाद फिडियोगी एकने टोभी कीजिए तब तक लिपाद का धने बाद थाने बाद थांक यू आए हॉाँ